असलाम लेकुम स्प्रेंट्स और हम पढ़ेंगे थियोर्म 12.1.5 जो के थियोर्म 12.1.4 का कनवर्स है थियोर्म 12.1.4 में हमने ये प्रूव करना था कि जो पॉइंट एक एंगल के बाइसेक्टर पर है वो अपने आर्म से इक्विडिस्टेंट है यहां पर हमने ये प्रूव करना है कि जो प्ईट अपने आर्म से इक्विडिस्टेंट है वो एक बाइसेक्टर पर है ये हमने प्रूव करना है given any point P lies inside angle AOB such that PQ is congruent to PR अब हमने कहा कि कोई भी point P जो एक angle AOB के अंदर है इस तरह से कि PQ और PR आपस में congruent है where PQ is perpendicular to OB and PR is perpendicular to OA जहां पर PQ O B पर perpendicular हो और PR O A पर perpendicular हो यह हम given लिखेंगे to prove point P is on the bisector of angle AOB हमने prove करना है कि point P angle AOB के bisector पर है construction में हम करेंगे join P to O P को हम O से join कर देंगे proof में हम देखते हैं in triangle P O Q is corresponding to triangle P O R P O Q और P O R triangles को हम आपस में corresponding देखेंगे पहले statement हम लिखते हैं angle P Q O is congruent to angle P R O angle P Q O और angle P R O आपस में congruent है यह given हमारे पास के right angles है क्योंकि हमने बताया था कि P Q perpendicular O B से P R perpendicular O A से यह right angle triangles है क्योंको यह perpendicular है फिर हम कहते हैं given है क्योंकि दोनों right angles है यानि दोनों 90 degree के equal होंगी इसलिए दोनों congruent है अपस में पिर हम कहते हैं P O is congruent to P O P O P O के इसका congruent है क्योंकि यह common point है इसकी reason है common फिर हम कहते हैं P Q और P R आपस में congruent है यह हमारे पास given है given में हमने बात की ठीक है P Q is congruent to P R therefore triangle P O Q is congruent to triangle P O R हमने दो साइट और एक triangle को congruent प्रूफ किया लिकिन यहां पे हमने hyphotenuse side का postulate बनाया P O Q P O Q triangle में P O इसका hypotenuse है और P Q O 90 डिगरी की एंगल है यानि राइट अंगल triangle का hypotenuse है P O इसी तरह यहां पे हमारे पास P Q उसकी side है तो हमने hypotenuse side से इस theorem को prove कि है कि एक हमने बात की दोनों 90 डिगरी की angles है फिर P O इनका hypotenuse और P Q और P R इन दोनों ट्राइंगल की side थी तो यहां पर पहले हमने बस यह प्रूफ करना है कि नाटी डिगरी के है फिर हमने एक hypotenuse और एक साइट को जब वापस में प्रूफ कर देंगे hypotenuse side को पॉस्टिलेट बनेगा यहां पर angles की spelling दिलत है that is P is on the bisector of angle AOB अब हम कहते हैं अगर यह angles आपस में congruent है यानि P O Q और P O R आपस में congruent है इसका मतलब है point P O angle AOB यानि O का bisected है